नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों इस video में हम बात करने वाले हैं SSC CHSL 10+2 vacancy के बारे में। संपूर्ण जानकारी आपको देंगे। इसका डेट निकल के आ गया है, आपको जानकारी होना चाहिए ना दोस्तों कि पिछला बार से इसका syllabus चेंज हो गया है। तो syllabus क्या है समझना बहुत जरूरी है, ताकि बच्चों को, कुछ बच्चों को डाउट रहता है कि सर syllabus क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सैलरी कितना मिलेगा, इसमें कौन कौन प्रकार का पोस्ट होता है, सारा कुछ आपको बताने वाले, क्वालिफिकेशन वगैरह कौन कौन भर सकता है, सारा कुछ। चलिए video को शुरू करते हैं और आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, हम लेटेस्ट वैकेंसी का आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, सबसे पहले डेट से स्टार्ट करते हैं, कब से अप्लाई हो रहा है भैया? 2 अप्रैल से अभी मार्च चल रहा है, तो 2 अप्रैल से लेकर 1 मई तक आपका डेट है। अप्लाई करते समय 100 रुपये आपका लगेगा, बाकी एससी है, एसटी है और महिला कैंडिडेट है तो 0 रुपये। ये जो वैकेंसी है ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे। और दोस्तों मात्र 12वीं पास पर परसेंटेज का इशू नहीं होता है, ओनली पास है, अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, देखो एग्जाम डेट आपका जून जुलाई में होगा, यह पहले से फिक्स है। अभी देखो एज कब से काउंट होगा, एसएससी में 2 डेट का एज काउंट होता है। पिछला बार देखो ना सीपीओ का जो वैकेंसी अभी वर्तमान में निकला हुआ है ना, उसमें जो एज काउंट हो रहा है ना 1 अगस्त 2024 से काउंट हो रहा है। कभी कभी एसएससी ये भी करता है ना, जो एज काउंट करता है ना तो 1/1/24 से भी करता है, तो दोनों में से कोई एक हो सकता है। ज्यादा चांस है ये वाला, क्योंकि दोस्तों लेटेस्ट वैकेंसी में 90% इसकी संभावना है कि 1 अगस्त 2024 से काउंट करे। ठीक है, चलिए ये ज्यादा संभावना है, एग्जैक्ट पता चलेगा 2 तारीख से अप्लाई होगा। ठीक है, 18 से लेकर 27 तारीख तक, 18 से लेकर 27 आपका एज मांगा जाता है। ठीक है, जनरल वाले बच्चों का। ओबीसी है तो 30 साल, क्योंकि 3 साल का छूट मिलता है। एससी है, एसटी है तो 5 साल का छूट, यानी 32 साल तक एससी एसटी वाले आपको 32 साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, चलो क्वालिफिकेशन क्या है भैया? ओनली जैसे मैंने बताया 10+2, 12वीं पास है ना, किसी भी आपका सब्जेक्ट है इसमें जरूरत नहीं है, मतलब कोई भी सब्जेक्ट से आप लोग पास हो अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, अब इसमें सिलेक्शन प्रोसेस बता देते हैं कि भैया सिलेक्शन प्रोसेस आपका होता क्या है। ठीक है, देखो सबसे पहले दोस्तों इस, इसमें आपका रिटन टेस्ट होता है। ठीक है, और ये भी मैं बता दूं ना, आप लोग पूछते हो कि सर ऐसा कोई जॉब बताओ ना जिसमें केवल रिटन हो, ना तो फिजिकल हो, ना रनिंग हो, ना हाइट मांगा जाए। तो भैया SSC CHSL आपके लिए 12वीं पास पर one of the best post आपके लिए होने वाला है। इसमें ना तो हाइट चाहिए ना ही रनिंग होती है, कोई फिजिकल वगैरह की कोई जरूरत नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो रिटर्न दीजिएगा, उसके बाद दोस्तों आपका टाइपिंग बस। ठीक है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, मेडिकल वगैरह इसमें कुछ नहीं होता, ये भी ध्यान रखिएगा बस।
देखिए दोस्तों आपके लिए एक शानदार ऑफर मैं बता रहा हूँ। अगर आपको सीएचएसएल का मॉक टेस्ट लगाना है ना, इसके अलावा दोस्तों एसएससी के तमाम एग्जाम, एमटीएस का एग्जाम, सीजीएल के एग्जाम या कोई भी रेलवे के एग्जाम ले लो, वर्तमान में एलपी का वैकेंसी निकला हुआ है, टेक्नीशियन का भी दोस्तों है, आरपीएफ का, ग्रुप डी का, एनटीपीसी सारा वैकेंसी निकलने वाला है, या दोस्तों बैंक का, या कोई भी पुलिस दरोगा, या दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट या एसएससी का भी मॉक टेस्ट लगाना चाहते हो ना, तो भैया टेस्ट बुक की तरफ से शानदार ऑफर चल रहा है NAMOH UTSAV के नाम से। ठीक है, 8 से 10 मार्च के बीच आपके लिए स्पेशल ऑफर है। और दोस्तों साल भर का टेस्ट बुक का जो पास है ना, मात्र दो सौ उन्नीस रुपये में आपको मिल रहा है। इतना शानदार ऑफर आपको नहीं मिलने वाला, ठीक है। और टेस्ट बुक का जो पास पर है ना, मात्र 307 रुपये में दोस्तों, अंदीना आप लोग ना तो 699 और 499 का प्राइस रहता है। और दोस्तों मेरा कूपन कोड यूज कीजिएगा ना, smart S M A R T, तो आपको 12% का भैया एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा।
ध्यान रखिएगा, टेक्स्ट बुक बाई करते समय मेरा कूपन कोड स्मार्ट you use कीजिएगा तो आपको बारह परसेंट का एक्स्ट्रा और डिस्काउंट मिल जाएगा। सारा लिंक दोस्तों मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करवा दिया है। मॉक टेस्ट लगाने से दोस्तों देखिए ये होता है ना, एक तो आपको स्पीड इंक्रीज होता है और साथ में आपको आइडिया लगता है एग्जाम में किस तरह का प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आज से जाइए दोस्तों मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दीजिए।
दोस्तों मेडिकल कोई प्रॉब्लम है तो भैया मतलब सिविल जॉब में जाना है बारहवीं पास पर, तो इससे मुझे नहीं लगता कि अच्छा आपका पोस्ट में ऑफिस वाला काम वगैरह सारा कुछ आपको बताएंगे क्या क्या पोस्ट होता है। अब पहले सिलेक्शन सिलेक्शन प्रोसेस तो मैंने बता दिया, अब syllabus देखो, इसमें दो आपका एग्जाम होता है, ठीक है। टायर वन का समझिएगा syllabus दोस्तों, इसमें सौ क्वेश्चन मात्र पूछा जाता है दो सौ नंबर का। भैया सौ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दो नंबर का, तो दो सौ हो गया, ठीक है। एक घंटे का समय होता है और निगेटिव zero point two, zero point five zero, क्योंकि एक क्वेश्चन दो नंबर का है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। पूछा क्या जाता है अभी इंग्लिश से दोस्तों आपका 25 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या भैया इंग्लिश है, ठीक है। जीके जीएस से आपका 25 क्वेश्चन होता है और रीजनिंग भी इसमें पूछा जाता है 25 क्वेश्चन, साथ में दोस्तों आपका मैथ, यानी जो चार syllabus है यही है। ये दोस्तों जो होता है ना ओनली क्वालिफाई करना होता है, पास करना होता है, मतलब मेरिट से कोई लेना देना नहीं है, इसको आपको पास करना होता है, समझ गए। चलिए अब देखिए दोस्तों जो टायर टू है ना, इसको ध्यान से समझना बहुत जरूरी है। पहले क्या होता था, सारा पिछला बार से चेंज हो गया syllabus दोस्तों, एसएससी ने सीएचएसएल का syllabus चेंज कर दिया, इसको ध्यान से समझिएगा। इसमें दोस्तों आपका यहाँ पर देखिए क्या है ना, टायर टू में दोस्तों सेक्शन वन है, सेक्शन टू है और थ्री है, सम, मैं समझाता हूँ आसान भाषा में। सबसे पहले दोस्तों आपका पूछा क्या जाता है ना, टोटल तीनों मिलाकर दो घंटा पंद्रह मिनट का समय होता है। अलग अलग समय मैं बताता हूं। देखिए सेक्शन वन दोस्तों मैथ से तीस क्वेश्चन, रीजनिंग से तीस क्वेश्चन, साठ क्वेश्चन हो गया। एक क्वेश्चन दोस्तों आपका तीन नंबर का होता है, तो साठ क्वेश्चन तीन से गुना करोगे तो भैया क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी। तो ये दोस्तों मार्क्स हमने यहाँ पे लिख दिया है। एक घंटा इसके लिए समय है। जैसे ये एग्जाम पास करोगे जस्ट ये खत्म हुआ उसी टाइम ये स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, एक खत्म उसके बाद जस्ट ये स्टार्ट हो जाएगा। इसमें इंग्लिश से 40 क्वेश्चन है और जनरल अवेयरनेस से 20, जनरल अवेयरनेस यानी दोस्तों जीके जीएस होता है, ठीक है, चालीस बीस साठ क्वेश्चन एक सौ अस्सी नंबर का एक घंटे का समय। जो फाइनल मेरिट दोस्तों आपका बनता है ना, इसी पर दोस्तों बनता है, ये वाला और ये वाला मिलाकर, यानी दोस्तों कहने का मतलब क्या है, साठ साठ क्या हो गया दोस्तों एक सौ, ये आपका देखो साठ साठ दोस्तों एक सौ बीस जो क्वेश्चन है ना, इसी पर आपका फाइनल मेरिट भैया बनेगा, समझ लो। तो भाई इसी में ज्यादा ज्यादा नंबर लाना है। फिर आप लोग कहोगे सर ये क्या है, ये इसी क्वालिफाई नेचर का है, कंप्यूटर नॉलेज, इससे संबंधित ही आपका सवाल कंप्यूटर से रिलेटेड पूछेगा। पंद्रह क्वेश्चन या आपका पैंतालीस मार्क्स का पंद्रह मिनट का समय। अब यहाँ पर निगेटिव हर एक का एक गलती पे एक कट जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक क्वेश्चन दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा तीन नंबर का है, तो भैया समझ लो, तो निगेटिव बहुत मात्र नाम मात्र का है। अब इसमें आप लोग कहोगे सर ये पास करना है, इस दोनों पर मेरिट बनेगा, तो ये कंप्यूटर वाला में कितना नंबर लाना होगा। देखो इसमें मिनिमम क्वालिफाई करने के लिए दोस्तों अनरिजर्व को पाँच ना नंबर लाना है, ओबीसी है तो भैया आपका ओबीसी का चार नंबर है, बाकी एस सी का आपका तीन नंबर लाना होता है, ठीक है। बस पंद्रह में से पाँच चार तीन नंबर आप लोग लाओ, पास हो। अब इसमें दोस्तों 120 में से 120 आप लोग सही कर दो, लेकिन इसमें फेल हो जाओ तो कोई फायदा नहीं, इसमें पास करना जरूरी है कंप्यूटर वाले में, पिछला बार से ये प्रावधान किया गया है, समझिए। चलिए अब देखिए दोस्तों, इसमें एक टायर टू में दोस्तों यहाँ आप देखिए ये सेशन टू है, इसको समझना इसमें क्या होता है, और आगे आपको बताएंगे पोस्ट वगैरह काम वगैरह सारा कुछ। ये दोस्तों क्या होता है, स्किल या टाइपिंग टेस्ट बोलते हैं, ठीक है, स्किल टेस्ट। इसमें दोस्तों अलग अलग पोस्ट है भैया। इंग्लिश में आप टाइपिंग देना चाहते हो ना तो आपका पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश का, हिंदी में आप टाइपिंग देना चाहते हो तो तीस वर्ड पर मिनट का टाइपिंग का आपका होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। टाइपिंग का समय यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। तो ये है दोस्तों, आप लोगों को मैंने बता दिया स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट सारा एक ही चीज समझिए, दोनों एक ही है। चलो अब दोस्तों ये आपको मैंने बता दिया। तो देखो सबसे पहले आपका टायर वन का जो एग्जाम है पच्चीस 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 क्वेश्चन, ये आपको पास करना है। मेरिट दोस्तों मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस, इस पर मिलाकर आपका बनेगा। कंप्यूटर वाला जो पास करना है मिनिमम क्वालिफाई, तो इसी में ज्यादा से ज्यादा नंबर लाना है, हाँ इसको पास करना जरूरी है। चाहे दोस्तों इसमें कितना भी नंबर ला लो, इसमें फेल हो जाएगा तो फिर फायदा नहीं है, ठीक है। जैसे ये पास कर लिए दोस्तों तो आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। अब दोस्तों टाइपिंग टेस्ट आपको समय दिया जाता है, ऐसा नहीं कि उसी दिन होएगा, दो महीने ढाई महीना आपका एक डेढ़ महीना बाद तो रिजल्ट आएगा, उसके बाद दोस्तों आपका टाइपिंग एडमिट कार्ड तो समय मिलेगा, आसानी से आप लोग सीख के निकाल सकते हो अगर आपका पेपर अच्छा जाता है, आंसर की मिला लेते हो तो, ठीक है। चलिए अब आपके मन में सवाल आएगा, सर SSC CHSL है क्या, इसमें कौन सा पोस्ट होता है, सैलरी कितना मिलता है, क्या आ, क्या करना पड़ता है। देखिए इसमें दोस्तों तीन प्रकार का मतलब पोस्ट आता है। पहला है डाटा एंट्री ऑपरेटर। पहला पोस्ट क्या है, डीईओ। इसका मतलब होता है डाटा एंट्री ऑपरेटर। डाटा आपको मतलब क्लर्क समझ लीजिए आसान भाषा में, तो ये क्लर्क का पोस्ट है। आपको दोस्तों फाइल मिलेगा डाटा एंट्री करने के लिए, कंप्यूटर पर सारा आपको डाटा चढ़ाना होगा, ठीक है। पर इसके अलावा दोस्तों एलडीसी का भी इसमें पोस्ट होता है भैया, लोअर डिविजनल क्लर्क। भैया क्लर्क नाम ही चाहिए सेम ये दोस्तों कंप्यूटर पर टाइपिंग क्यों मांग रहा है भैया, इसीलिए मांग रहा है ना, ठीक है। एक और पोस्ट होता है जे एस ए का दोस्तों, ठीक है, जूनियर आपका सेक्रेटरियल असिस्टेंट इसको बोलते हैं। तो ये दोस्तों आपका एक हो गया, दूसरा नंबर तो एल डी सी मैंने बताया, ठीक है। तीसरा नंबर पर जो पोस्ट होता है J S A, junior secretary secretarial assistant का पोस्ट, ठीक है। तो ये बेसिकली पोस्ट आता है। अब आपका काम कहाँ लगेगा, सैलरी कितना मिलेगा, देखो स्टार्टिंग जो सैलरी होती है ना दोस्तों आपको तीस हजार से ही ज्यादा मिलती है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है और भारत सरकार का अलग अलग मंत्रालय में आपको जॉब मिलेगा। कहाँ मिलेगा भैया, जैसे दोस्तों मान चलो रेलवे, आपका रेलवे का मिनिस्ट्री हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, गृह मंत्रालय हो गया, विदेश मंत्रालय हो गया, रक्षा मंत्रालय हो गया दोस्तों, डिफेंस मिनिस्ट्री बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपका बहुत सारा भारत सरकार का विभाग है भैया, सैकड़ों विभाग है, सारा विभाग में एज आप एलडीसी क्लर्क के पोस्ट पर आप लोग काम करोगे, ठीक है। और ऑफिस वाला ड्यूटी होता है, दस बजे खुलता है, चार बजे बंद होता है, और सैलरी तीस हजार स्टार्टिंग है।
दो तीन साल बाद पचास हजार आपका सैलरी बनेगा दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, इसमें जैसे मैंने बताया संडे को जो बंद होता है तभी वो भी है, ऐसा नहीं है भैया चौबीस घंटे आपका काम लगाएगा भैया। ऑफिस वाला जॉब है, आसान से कंप्यूटर पर बैठोगे, आसान से आप काम करोगे, डिपार्टमेंटल एग्जाम दोगे, प्रमोशन होगा तो यूडीसी में जाओगे, अपर डिवीजन क्लर्क बोलते हैं अगर एलडीसी में लगा तो प्रमोशन भी होता है डिपार्टमेंट एग्जाम के थ्रू। और एसएससी हर साल दोस्तों एग्जाम कंडक्ट करवाती है प्रमोशन का, तो दो तीन साल बाद आप प्रमोशन का एग्जाम देकर आगे भी जा सकते हो। तो समझ लिया, सबसे पहले SSC CHSL होता है क्या, बारहवीं पास पर दोस्तों आपका एलडीसी डीओ जैसे का पोस्ट होता है। भारत सरकार का अलग अलग मंत्रालय में आपको जॉब लगती है। जैसे मैंने बताया कि रक्षा मंत्रालय हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस होता है, इसके अलावा दोस्तों गृह मंत्रालय है, परिवहन मंत्रालय है, इसके अलावा दोस्तों बहुत सारा भारत सरकार का मंत्रालय, नाम लूंगा तो ज़्यादा समय लग जाएगा। तो उसमें आपका भैया जाओगे, ऑफिस रहेगा, ऐसा नहीं है फील्ड में वर्क करना है, ऑफिस में जाओ, ड्यूटी आपको करने का मिलेगा। सैलरी तीस हज़ार प्लस स्टार्टिंग, धीरे धीरे जॉब लगेगा, मतलब आप धीरे धीरे दोस्तों आप काम करोगे, दो तीन साल होगा, सैलरी आपका इंक्रीज हो जाएगा। अब आप लोग पूछोगे सर इसका एग्जाम कहाँ देना है, हमें जाना होगा। देखो सबसे पहले अगर हम बात करें ना दोस्तों, एसएससी की यही खासियत है, तीन सेंटर आपको चूज करने को खुद से देगा। तीन सेंटर अपने पास में, जिस शहर के मान चलो आप बिहार के हो, पटना है चूज करना, गया है, मुजफ्फरपुर है, यूपी से है तो बनारस, लखनऊ, और एक दो अपने पास में आपको मिलेगा, समझ लीजिए। तो सेंटर को कोई आपको दिक्कत होने में नहीं है, तीन अपने मन से चुन, चूज कर सकते हो, ठीक है। अब आप लोग पूछोगे सर जॉब कहाँ लगता है, ये देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया, ये दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है। सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब ऑल इंडिया में कहीं भी आपका ड्यूटी लगा सकता है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन अच्छा काम होता है दोस्तों, आप लोगों को दिक्कत नहीं होगा। बाद में अगर चाहते हो कि भैया चलो यहाँ का लड़का बिहार का लड़का चल गया, आपका मान के चलो पटना में है, ये लखनऊ में लग गया, लखनऊ वाले का पटना में लग गया, तो बाद में इधर उधर एक्सचेंज करते रहिएगा, वो सब आपको पता चल जाएगा डिपार्टमेंट के थ्रू सारा। ये जानकारी मैंने आपको दे दिया, ये ध्यान रखिएगा। सबसे पहले फॉर्म कब निकल रहा है, दो अप्रैल को, एक मई डेट है। अब आपके मन में ये भी सवाल है कि सर आपने पोस्ट तो नहीं बताया भैया कितना पोस्ट है। देखो इसका कोई फिक्स नहीं होता है। पिछला बार पोस्ट देखो ना तो भैया पंद्रह सौ निकला था, उससे पहले पैंतालीस सौ निकला था, उससे पहले चला जाओ तो भैया दस दस हजार भी पोस्ट निकला है, तो कोई फिक्स नहीं होता है। लेकिन अभी सीपीयू का देखो दोस्तों, उम्मीद से ज्यादा इकतालीस सौ प्लस वैकेंसी निकल गया। उम्मीद था कि दो हज़ार ढाई हज़ार ज़्यादा निकल गया, किसी में जैसे रेलवे में कम निकलता है, उम्मीद से कम निकला है, लेकिन हो सकता है एसएससी में ज़्यादा निकल जाए तो इसमें पाँच हज़ार भी निकल सकता है, आठ हज़ार भी निकल सकता है, तो मैं तो कोई फिक्स नहीं है, दो तारीख एग्जैक्ट पता चलेगा। हाँ लेकिन दोस्तों इसमें कंपटीशन अच्छा होता है, पचास लाख से ऊपर बच्चा आसपास पकड़ लो आपका फॉर्म इसमें अप्लाई करता है, क्योंकि बारहवीं पास पर मात्र है, परसेंटेज वगैरह नहीं लगता है, ठीक है। तो फॉर्म फटाफट आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा। syllabus हमने आपको बताया क्या पढ़ना है भैया, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग और मैथ पहला में, दूसरा में सेम चीज मैथ है, रीजनिंग है, इंग्लिश है और जीके जीएस है, दोनों में तो एक ही चीज है पढ़ना। फाइनल मेरिट इस पर आपका बनने वाला है साठ साठ एक सौ बीस क्वेश्चन, ये ध्यान रखिएगा, एक सौ बीस क्वेश्चन, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ मार्क्स हो गया।
समय एक घंटा इसके लिए है, जो साठ क्वेश्चन है इसके लिए भी एक घंटा, इसके लिए पंद्रह, ये पास करना है, पाँच चार तीन कैटेगरी वाइज लेना है। बाकी ये टाइपिंग टेस्ट आपको इंग्लिश में देना चाहते हैं तो आप पैंतीस वर्ड पर मिनट, हिंदी में देना चाहते हैं तो तीस वर्ड पर मिनट आपका टाइपिंग टेस्ट होता है, ठीक है। ये दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये मैंने आपको बता दिया। चलिए दोस्तों, ठीक है, फिलहाल बस दोस्तों वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा और चैनल को दोस्तों आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लेटेस्ट वैकेंसी का आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाते हैं। धन्यवाद।